Petrol Pump Manager कैसे बने, उन्हें कितनी सैलरी मिलती है और कौन-कौन से कार्य करने होते हैं आदि सभी सवालों के जवाब आपको आज इस वीडियो में मिल जाएंगे। Petrol Pump Manager या सुपरवाइज़र किसी भी पेट्रोल पंप का एक जिम्मेदार कर्मचारी होता है जो उस पेट्रोल पंप पर होने वाली सभी एक्टिविटीज़ के लिए जिम्मेदार होता है। Petrol Pump Manager को पेट्रोल पंप का मालिक नियुक्त करता है, जिसका कार्य है पेट्रोल पंप पर कार्य करने वाले कर्मचारियों की देखरेख रखना, उन्हें सही से काम कर रहे हैं या नहीं इसकी जांच करना, ग्राहकों को सही से पेट्रोल दे रहे हैं या नहीं, या किसी तरह की कोई गड़बड़ी कर रहे हैं, और अगर गड़बड़ी करते हैं तो उसकी सूचना पेट्रोल पंप मालिक को देना, पेट्रोल पंप पर किसी तरह का लड़ाई झगड़ा हो जाने पर उन्हें शांत करना, भी कर्मचारियों से पैसे कलेक्ट करना और उन्होंने कितना पेट्रोल या डीजल सेल किया है इस सब का रिकॉर्ड रखना आदि सभी की जिम्मेदारी Petrol Pump Manager की होती है। उस पेट्रोल पंप पर कितना पेट्रोल या डीजल आया है उसका रिकॉर्ड रखना और उस पेट्रोल पंप पर हर रोज़ कितना पेट्रोल और कितना डीजल सेल हो रहा है उसका रिकॉर्ड रखना और फिर उस रिकॉर्ड को कंप्यूटर में फील्ड करना और कलेक्ट हुए पैसे को बैंकों में जमा करना, पेट्रोल पंप पर कर्मचारियों का रिक्रूटमेंट करना, उन्हें मशीन चलाने की ट्रेनिंग देना आदि सभी कार्य भी Petrol Pump Manager करता है। पेट्रोल पंप परिसर में साफ सफाई करवाना, वहां पर लगे सीसीटीवी कैमरा, लाइट आदि को समय समय पर चेक करना कि वे सही से काम कर रहे हैं या नहीं, वहां पर लगी मशीनों को समय समय पर चेक करना और ख़राब हो जाने पर उन्हें ठीक करवाना आदि सभी कार्यों की जिम्मेदारी भी Petrol Pump Manager की होती है। तो इस प्रकार Petrol Pump Manager का कार्य बहुत ही जिम्मेदारी वाला होता है, क्योंकि किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी हो जाने पर सबसे पहले Petrol Pump Manager से ही पूछताछ की जाती है। Petrol Pump Manager को प्रति माह पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में सैलरी मिलती है। यदि पेट्रोल पंप बड़ा है और वहाँ पर ज़्यादा सेल होती है तो यह सैलरी पच्चीस हज़ार से बढ़कर पैंतीस हज़ार रुपये तक भी हो सकती है। Petrol Pump Manager बनने के लिए आपका ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। इसके साथ ही जिस भी क्षेत्र में पेट्रोल पंप है आपको वहाँ की लोकल भाषा भी आनी चाहिए और इंग्लिश का ज्ञान भी होना चाहिए। इसके साथ ही आपकी कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि आप ग्राहकों से अच्छे से बात कर सकें, अगर उन्हें किसी तरह की कोई समस्या है तो उसका समाधान कर सकें। आपको कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए और आपका गणित भी अच्छा होना चाहिए, जिससे कि आप कैलकुलेशन अच्छे से कर सकें। पेट्रोल पंप पर सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर होता है। पेट्रोल पंप पर मैनेजर बनने के लिए आपको अपने आसपास बने पेट्रोल पंप पर जाकर पता करना होगा कि वहाँ पर वैकेंसी है कि नहीं।
और दोस्तों जो ऑयल की कंपनी है जैसे कि इंडियन ऑयल, एचपी, रिलायंस आदि, ये भी ऑनलाइन वैकेंसी रहती हैं, जिनके लिए आप इनकी वेबसाइट पर जाकर भर्ती देख सकते हैं और अपनी लोकेशन के अनुसार उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
और इसके लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि पेट्रोल पंप पर जब भी कोई वैकेंसी आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप उसके लिए अप्लाई कर सकें।